हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप यूपी के किसी भी ग्राम पंचायत के खसरा या खतौनी को कैसे निकाल सकते हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर वीडियो आप लास्ट तक देखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आप अपने ग्राम पंचायत के किसी भी लाभार्थी या किसी भी व्यक्ति का खसरा और खतौनी कैसे निकालें। तो चलिए उस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना गूगल क्रोम ओपन करना है और इसमें लिखना है यूपी भूलेख। जैसे ही मैं यूपी भूलेख पर क्लिक करेंगे, सर्च करके आ जाएगा और सबसे जो फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, जहाँ upbhulekh.gov.in, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको 2-3 ऑप्शन ऊपर दिखाई देगा, जैसे जनपद चुने, तहसील और ग्राम चुने। तो सबसे पहले हम इसमें कोई जनपद चुन लेते हैं, कोई ज़िला चुन लेते हैं। तो मान लीजिए मैंने कोई ज़िला चुन लिया, कोई भी ज़िला चुन लेता हूँ। ज़िला चुनने के बाद आप देख सकते हैं उसके तहसील, उस ज़िले में जितने तहसील हैं वो आपको दिखाई देगा। तो हम इसमें से उस तहसील को, किसी भी तहसील को, जो आपका जो तहसील होगा आप चुन लेंगे। मैं उस तहसील को चुन लेता हूँ। तहसील को चुनने के बाद आप देख सकते हैं इस साइड में दिखा रहा है ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत आपके जो भी हैं या ग्राम चुने, उसको आपको जो भी आपका ग्राम पंचायत होगा आप उसको क्या करेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे। तो मान लीजिए मैं किसी भी ग्राम पंचायत को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं ग्राम पंचायत को सिलेक्ट किया तो आप सबसे ऊपर देख सकते हैं कि ऊपर दिया गया है खसरा या गाटा संख्या द्वारा खोजें, खातेदार के नाम के द्वारा खोजें या नामांतरण दिनांक से खोजें। तो अगर आपके पास खसरा नंबर है या गाटा संख्या है तो उससे आप खोज सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप खातेदार के नाम के द्वारा भी खोज सकते हैं। तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे लिखेगा कि नाम के कुछ अक्षर भरें। तो जो भी आपके खातेधारक हैं उनका जो भी नाम होगा उनके नाम का आप जैसे ही अक्षर टाइप करेंगे वो दिखा देगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं कोई अक्षर टाइप करता हूँ क, और यहाँ पे खोज पे क्लिक कर दूंगा तो आप देख सकते हैं उनका नाम जो भी है, जैसे फर्स्ट पे ये नाम आ गया तो ये दिखा रहा है। तो इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे मैं क्लिक करूंगा तो साइड में आपको दिख रहा होगा उद्धरण देखें, तो इस पर आपको सिलेक्ट कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको एक कैप्चा का ऑप्शन आएगा। आपको कैप्चा क्या करना है, फिल कर देना है। तो मैं इस कैप्चा को फिल कर देता हूँ। कैप्चा को जैसे ही आप फिल कर देंगे, फिल करने के बाद आप जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे तो आपका जो भूलेख है, जो आपका खसरा खतौनी है, वो आपको दिखाई दे देगा। तो देखा आपने कितना आसानी से आप यूपी के किसी भी ग्राम पंचायत का खसरा और खतौनी आराम से निकाल सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप अच्छे से सीख गए होंगे। अगर आप सीख गए हैं तो वीडियो पर आप लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको नए नए अपडेट्स और जानकारी प्राप्त हो सके। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।